नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Technical Ayush में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास iPhone 11 है तो आप अपने iPhone 11 को फॉर्मेट मतलब रीसेट कैसे कर सकते हैं पूरा का पूरा, और आप कैसे रीसेट करें कि ताकि आपका डेटा कोई चोरी भी ना कर सके। आप किसी को सेकेंड हैंड फ़ोन बेचना चाहते हैं तो आप रीसेट करके बेचते हैं, तो आप कौन कौन सी आपको बातें ध्यान रखनी है वो सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको बताऊंगा, और फ़ोन को रीसेट कैसे करते हैं ये भी मैं बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप हमारे चैनल में पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। आईफोन से रिलेटेड वीडियो के लिए जरूर सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको सेटिंग्स में आनी है। सेटिंग्स में आने के बाद ये आपका जो एप्पल आईडी होता है, एप्पल आईडी एक बार तो आपको सबसे पहले इसको साइन आउट कर लेना है। और आपको जो आपका फ़ोन है, पहली बात तो ये कि आप जब भी किसी को सेल करें अपने फ़ोन को दो बार रीसेट करिएगा। दो बार रीसेट करने से ये होगा कि आपको वो डेटा बैकअप नहीं ले पाएगा कभी भी। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो जनरल सेटिंग्स आपको देखने को मिलेगी। तब नीचे आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे ट्रांसफ़र और रीसेट। पहले मैं आपको ये दिखा दूँ कि मेरा iPhone 11 है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं ये iPhone 11, ये देख सकते हैं iPhone 11। तो इसको आप हमको रीसेट कैसे करना है वो मैं बताऊँगा। पहले तो आपको सारी चीज़ें हटा देनी है, बाकी का जो भी चीज़ें हैं उसको आपको बैकअप ले लेना है। फिर आप यहाँ पे देखेंगे आपको ट्रांसफ़र और रीसेट दिखेगा, तो हमको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो देखिए पहला तो ये है कि आप चाहते हैं कि आपका जो आईफोन है, आपने न्यू आईफोन मान लीजिए ख़रीदा है आपने और ये आपका ओल्ड है, तो ओल्ड से आप न्यू वाले में, जैसे कि मान लीजिए आपके पास iPhone 11, आपने आईफोन 13 या 14 ख़रीदा, तो इसका डेटा आप इसमें देना चाहते हैं और इसको सेल करना चाहते हैं iPhone 11 को, तो वो डेटा अगर आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ से गेट स्टार्ट करके कर सकते हैं। इस पर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, उसका वीडियो का लिंक, ट्रांसफ़र डेटा का पूरा का पूरा कैसे जाएगा न्यू आईफोन में, वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो वीडियो आप जाके पूरा का पूरा देख लीजिएगा। बाकी यहाँ पे आप देखेंगे तो रीसेट और erase all content and settings देखने को मिलेगी, तो आपको सिंपली रीसेट पे ही क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो reset all setting, reset network, तो यहाँ पे आप देखेंगे सारी चीज़ें हैं। दोस्तों हमको देखिए यहाँ पे तो नहीं जाना है क्योंकि हम रीसेट करेंगे तो इसमें तो सेटिंग्स रीसेट होंगी, लेकिन जो नीचे वाला ऑप्शन है मतलब इसमें इरेज ऑल कंटेंट और पूरा का पूरा सेटिंग डिलीट होगा, तो हमको यहाँ पे क्लिक कर देना है। और तो इसमें देखिए दोस्तों आपको पूरा का पूरा चीज़ें दिखाएंगी, मतलब आपका जो एप्पल का डेटा है पूरा वो, और आपकी एप्पल आईडी और फाइंड my location, मतलब सारा चीज़ यहाँ से आगे डिलीट हो जाएगा। तो कंटिन्यू करेंगे तो उसके बाद आपका ये पूरा का पूरा लास्ट में पासकोड मांगता है, तो आपका जो ये लॉक स्क्रीन का पासकोड है वो डालना होता है। ये जैसे ही आप पासकोड डालेंगे ये आपका फ़ोन स्विच ऑफ हो जाएगा, कुछ देर के बाद ओपन होगा तो ये पूरा का पूरा हो जाएगा। और तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, आप जिस भी किसी को फ़ोन बेचें तो ये एक्टिवेशन कोड होता है, तो ये पासकोड हो सकता है कि उसको आप ज़रूर दे दीजिएगा जिसको आप बेचेंगे, क्योंकि हो सकता है कि उसके फ़ोन में ये पासकोड मांगे जब भी वो इसको ओपन करके अपनी एप्पल आईडी लगाएगा, तो ये पासकोड आप उसको ज़रूर दीजिएगा, नहीं, नहीं तो वो परेशान हो जाएगा बंदा। दोस्तों इस तरीके से अपने iPhone 11 को आप फॉर्मेट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि iPhone 11 पे मैंने इसको फॉर्मेट नहीं किया क्योंकि इसको मैं फॉर्मेट नहीं करना चाहता हूँ, अगर आप पूरा का पूरा देखना चाहते हैं कि फॉर्मेट करने के बाद कैसा स्टेप होता है, तो उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वो जाके आप देख लीजिएगा कि आईफोन को पूरा रीसेट कैसे करते हैं। दोस्तों हमारे चैनल पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आईफोन से रिलेटेड वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।